Welcome to KARM&CO Education, strive to excellence.
Hello दोस्तों, मैं Poonam Sharma आपका फिर से स्वागत करती हूँ हमारे चैनल KARM&CO Education में। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो है संधि के बारे में। आज हम जानेंगे संधि की परिभाषा, उसके प्रकार और संधि से जुड़े कुछ प्रश्न उत्तर के बारे में। आइए जानते हैं संधि की परिभाषा। संधि दो शब्दों से मिलकर बना है, सम जमा धी, जिसका अर्थ होता है मिलना। जब दो शब्द मिलते हैं तो पहले शब्द की अंतिम ध्वनि और दूसरे शब्द की पहली ध्वनि आपस में मिलकर जो परिवर्तन लाती है उसे संधि कहते हैं। अर्थात जब दो शब्द आपस में मिलकर कोई तीसरा शब्द बनाते हैं तब जो परिवर्तन होता है उसे संधि कहते हैं। दूसरे शब्दों में दो वर्णों के आपस में मिल जाने से जो विकार उत्पन्न होता है उसे संधि कहते हैं। जैसे कि विद्या जमा आलय विद्यालय, सम जमा तोष संतोष, अखि जमा ईश्वर अखिलेश्वर, आत्मा जमा उत्सर्ग आत्मोत्सर्ग। सरल शब्दों में दो शब्दों या शब्दांशों के मिलने से एक नया शब्द बनने पर उनके निकटवर्ती वर्णों में होने वाले विकार को संधि कहते हैं। दूसरे अर्थ में संधि का साधारण अर्थ है मेल। इसमें दो अक्षर मिलने से तीसरे शब्द का निर्माण होता है, इसी को संधि कहते हैं। संधि की उत्पत्ति और उसके प्रयोग। संधि मूलतः संस्कृत भाषा में प्रयोग की जाती है। हिंदी भाषा में संधि के द्वारा शब्दों को लिखने की परंपरा नहीं है, लेकिन संस्कृत भाषा में संधि के बिना कोई काम नहीं चल सकता। संस्कृत भाषा का व्याकरण बहुत पुराना है। संस्कृत भाषा को अच्छी तरह जानने के लिए व्याकरण का पढ़ना जरूरी है। शब्द रचना में भी संधि का प्रयोग होता है। संधि विच्छेद। संधि किए गए शब्दों को अलग-अलग करके पहले की तरह करना ही संधि विच्छेद कहलाता है। उदाहरण, हिमालय हिम जमा आलय, सत आनंद सदानंद, विद्या जमा आलय विद्यालय। संधि और संयोग में अंतर। यह जरूर है कि दो वर्णों के मिलाप को संयोग भी कहते हैं, लेकिन संधि और संयोग में अंतर होता है। संयोग में अक्षर ज्यों के त्यों रहते हैं, जबकि संधि में उच्चारण के नियमों के अनुसार दो अक्षरों के मेल के कारण उनकी जगह कोई भिन्न अक्षर हो जाता है। संयोग का उदाहरण है क्या, स्तंभ, मत्स्य, महात्म्य आदि। संधि के प्रकार। संधि तीन प्रकार के होते हैं। पहला है स्वर संधि, दूसरा है व्यंजन संधि, तीसरा है विसर्ग संधि। आइए जानते हैं संधि से जुड़े कुछ प्रश्न उत्तर के बारे में।
पहला प्रश्न है, दो वर्णों के मेल से होने वाले विकार को क्या कहते हैं? पहला है संधि, दूसरा है समास, तीसरा है उपसर्ग, चौथा है प्रत्यय। इसका सही उत्तर है ए संधि। प्रश्न नंबर दूसरा, संधि कितने प्रकार के होते हैं? पहला है एक, दूसरा है दो, तीसरा है तीन, चौथा है चार। इसका सही उत्तर है सी संधि तीन प्रकार के होते हैं। प्रश्न नंबर तीसरा, दयानंद में प्रयुक्त संधि का क्या नाम है? पहला है गुण संधि, दूसरा है दीर्घ संधि, तीसरा है व्यंजन संधि, चौथा है यण संधि। इसका सही उत्तर है दीर्घ संधि। प्रश्न नंबर चार, कपीश में प्रयुक्त संधि का क्या नाम है? पहला है वृद्धि संधि, दूसरा है दीर्घ संधि, तीसरा है यण संधि, चौथा है विसर्ग संधि। इसका सही उत्तर है बी दीर्घ संधि। प्रश्न नंबर पाँच, सदैव में प्रयुक्त संधि का क्या नाम है? पहला है व्यंजन संधि, दूसरा है स्वर संधि, तीसरा है विसर्ग संधि, चौथा है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बी स्वर संधि। प्रश्न नंबर छः, इनमें से कौन सा स्वर संधि का उदाहरण है? पहला है संयोग, दूसरा है मनोहर, तीसरा है नमस्कार, चौथा है पवन। इसका सही उत्तर है डी पवन। प्रश्न नंबर सात, निम्नांकित में से कौन सा शब्द वृद्धि संधि का उदाहरण नहीं है? पहला है सदैव, दूसरा है जलोग, तीसरा है गुरुपदेश, चौथा है परमोदारे। इसका सही उत्तर है सी गुरुपदेश। प्रश्न नंबर एट, निम्न में से दीर्घ संधि युक्त पद कौन सा है? पहला है महर्षि, दूसरा है देवेंद्र, तीसरा है सूर्योदय, चौथा है दैत्यारी। इसका सही उत्तर है डी दैत्यारी। प्रश्न नंबर नौ, पवित्र में प्रयुक्त संधि का क्या नाम है? पहला है यण संधि, दूसरा है गुण संधि, तीसरा है अयादि संधि, चौथा है वृद्धि संधि। इसका सही उत्तर है सी अयादि संधि। प्रश्न नंबर दस, इत्यादि का सही संधि विच्छेद है। पहला है इत जमा यादि, दूसरा है इति जमा यादि, तीसरा है इत जमा आदि, चौथा है इति जमा आदि। इसका सही उत्तर है डी इति जमा आदि।
प्रश्न नंबर ग्यारह, निरर्थक का सही संधि विच्छेद है। पहला है निर्जमा अर्थक, दूसरा है निरह जमा अर्थक, तीसरा है निह जमा अर्थक, चौथा है निरा जमा अर्थक। इसका सही उत्तर है सी निह जमा अर्थक। प्रश्न नंबर बारह, धरेश का सही संधि विच्छेद है। पहला है धरा जमा अश, दूसरा है धर जमा ईश, तीसरा है धरा जमा ईश, चौथा है धरा जमा ईश। इसका सही उत्तर है डी धरा जमा ईश। प्रश्न नंबर तेरह, निराशा का सही संधि विच्छेद है। पहला है निरा जमा आशा, दूसरा है निर जमा आशा, तीसरा है निह जमा आशा, चौथा है निरह जमा आशा। इसका सही उत्तर है सी निह जमा आशा। महोष्ण का सही संधि विच्छेद है। पहला है महु जमा उष्ण, दूसरा है महा जमा उष्ण, तीसरा है महो जमा उष्ण, चौथा है महा जमा उष्ण। इसका सही उत्तर है डी महा जमा उष्ण। प्रश्न नंबर पंद्रह, आशीर्वाद का सही संधि विच्छेद है। पहला है आशीर् जमावाद, दूसरा है आशीह जमावाद, तीसरा है आर्शी जमावाद, चौथा है इनमें से कोई नहीं। इसका सही उत्तर है बी आशीह जमावाद। धन्यवाद। यदि आपका कोई सवाल या विचार है तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। हमारी ये वीडियो यहीं समाप्त होती है। चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।